आयुश्मान भवा गुरू जी, इस हवन के बाद मेरा काम हो जाएगा न पंच भूत से नौफगराव को तो शांत कर ही दिया 15 साल से जो मैंने कहा वही हुआ न आज तुम इतने बड़े आदमी कैसे बने हो, जरा उसको याद करू आपको तो पता है ने गुरू जी, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, इसलिए थीटर में वाच्मेन था किसी ने मुझे लड़की नहीं दी, तो गुस्से में ट्रेन के बातरू में छुपकर घौओं से शेहर में आ गया यहां पर आकर सोचने लगा कि मैं यहां पर करूं क्या, फिर मुझे लगा कि रियल इस्टेट का ब्रोकर बन जाता हूँ, उसके वाद सिल्सला चल निकला यह तो आपको पता ही है न, वैसे आज तक इतने बना लिये, सेंचुरी में 20 का मसी तक, करोड़ों, हाँ जी, अंग बिना मुझे बेची, अब उसका केस कोर्ट में है, मुझे नहीं लगता वो केस जीतने वाला है, उसमें 300 फ्लेट्स हैं, जिसमें से आधे बिक चुके हैं, बच्चा हुए फ्लेट्स के खरीदार मुझे नहीं मिलने गुरूजी, हवन करवाओगे, तो सब सही हो जाएगा, जितने भी ग्रह हैं न सब कंट्रोल में आ जाएंगे, बहुत जल्दी तुम्हारी जिन्दगी में एक महापुरुष आने वाला है, वो तुम्हारी जिन्दगी को बदल देगा, ऐसा क्या गुरूजी, कब आएगा, कैसे आएगा, मैं कैसे पहचानूगा उसको, सूर्य की क पिर्णों के साथ ही सुबा सुबा पैदा होगा, और ध्यान मुद्रा में बैठे विष्णू भगवान की तरह दिखाई देगा, तुम आखें खोलो उससे पहले ही, वो तुम्हारी अज्ञान की आखें खोल कर तुम्हारा शुप करेगा, वो महापुरुष कहां होगा, अ मैं अकेला जाता हूं, हम नहीं जाएंगे, तु जाके चोरी करके आजा, क्या होगे ऐसे पाग्लोगल होगे आईए को महां जा जाके आखें जाके आता हुआ जाके आखें खुम्हारी को आखें जाके आता हुआ एइए कि जोए आने जगेए तक कि ऑने ज गुझे तेटालरा भुझे काeties, कि मैंने जोए काश्यान्वेँ प्atyön तुम प्रूरकान फिंदी को बताने है необяз функ अर बंदी। कि कई होगा? है… कि जूर, कि जूर!!! खुटवाहिए, मुझा बานधेन, श्तुमlaration, खुटवाहिए!! क् iterुंग हुट! अगै खुटव, कोंगा! हुटक, कोंगा! नहीं हुट! अगम हुटिना, भी चूहर मुटाहिए! दो करना नंग को! कि इदा ही ने वागा? आ यह इदो आया को, और जोगा? सहरे, कि जोगा? यहें वोगा, तुम मुस्त्रा देरोगो, उधर टूरोगो सूर्य के किर्णों के साथ ही सुवा सुवा पैदा होगा और ध्यान मुद्रा में बैटे विष्णु भगवान की तरह दिखाई देगा तुम आख्यान की आख्यान की खोल कर तुम्हारा शुक करेगा गुरुजी कि यह प्रशन स्वयम से करना चाहिए। तुम कहां हो तुम्हारा अस्तित्व क्या है इन सभी प्रश्णों का उत्तर एक ही शब्द में दे दिया है स्वामी जी ने वोग्रीश्ण आप लोग मुझे क्या समझ रहा हम क्या समझेंगे इस प्रश्न का उत्तर तो बड़े-बड़े ज्यानी नहीं दे पाए मात्र भगवत गीता में ही इस प्रश्न का उत्तर है वही स्वामी जी ने भी बताया जै हो कृष्ण आप मेरे लिए हैं सौमी अब यह क्या सौमी इस गरीब के ऊपर आपकी बीच साल से मुझे शुगर बीपी सब हो गया है पर आपके डर्शन नहीं हो है सौमी लेकिन आज आप में मुझे दर्शन दे ही दिये सौमी मेरा जीवन धन्य हो गया कितने दिनों के बाद मेरी पुज जय क्रिष्णनरंड स्वामी जय भ्गतों कि सेवा के लिए Krishnanand स्वामी आगे है जय एंए। प्रणाद्ड सभगी जय बाब्स जय एंए जय एंए नमस्कार भी मैं जय ए जी एंए.... अ हेट करेक हैं? आप आपको बनलाए किया को वार आपक जो ऑप है आपप की बोरो लंजे अपसके कैसे अब हमेना वे लिए खालिन अब चालियान और फति काल्यूर ठीक के को कम्म में टे 안licher खाहर एवा consistency आझा हाँ हाँ एभ एक यर एक히ले लख कै LED कुल एकते लएकtsंटर प्रिदी हाँ आप क्रिष्टानाद स्वामी की. अब तुम्हारे साथ शादी करके मैंने अपना ही गला काट दिया. वस राजनेती के चक्कर में मैंने जो देष में पैसे लायाय थे, हो भी खतम हो गया. उपर से हैमेली बनने की चक्कर में दस साल से पार्टीज में घूम लिया, तुम तो कॉर्परेटर भी नहीं बन पाए, छे तुम्हारे जीने पर अरे मैं क्या करूँ, एलेक्शन कैम्पेइन करके तो अभी अभी आया हूँ, फोन क्यों किया, घर आ रही हो क्या क्यों आओ घर पे, यह भी कोई जीना है, बेटी का बदे तो याद नहीं रहता, उपर से कैम्पेर लड़ने चले गए, कैसे याद रहेगा, छे महिने में एक मार आती हो, गालिया देकर चली जाती हो, क्या करूँ, तुम हमेशा करतूते तो ऐसी करते हो, उधार लेके देश क सेवा करो, नमस्ते सर, टोटल अमाउंट 14,600 हुआ, और 6 मैने से लाइट का बिल, किसी ने भी भरा नहीं है, सर, मीटर निकाल रहे थे, बड़ी मुश्किल से रोका, भर देंगे भाई, वैसे आसपास इतने लोग क्यों खड़े है, यह भीड क्यों है, जब आप शहर में न बेटा, हमारे स्वामी गंगा नदी की भाती है, यहां सिर्फ पाप जमा होते हैं, ले नहीं जा सकते हैं, चुनो, जल्दी से मेरा एक काम करो, बार-बार हमने मना किया, लेकिन नहीं माना, अब देखो, खुर्दी गाया भोगया है, अब यह सब क्या है, बाबा, यह और बाबा, यह और बाबा, चलो आगे बढ़ो, अभी तक तो ठीक था भाई, अब चार दिन से इसकी तवित खराब है, बहुत गंभीर बीमारी है, इसलिले बाबा के पास आए है, इसे क्या हुआ है बेटा, बाबाजी, बजपन से ऐसा है, कुछ चमतकार कर द अब ही ठीक करता हुँ, अब यह ही रहकर स्वामी जी की सेवा करो, पूछ रहुँ, मुझे पता नहीं इसलिए पूछ रहा हूँ, फोटोस में जो यह सारे आद्मी है, वो वॉंटेड है क्या? अरे पता नहीं, फॉरेन वाले बाबा होंगे, गोरे बाबा काले काम, ओ, नीचे लोर जी हैं क्या, नहीं, नीचे तो दर्वाजे में ताला लगा है, ताला लगा है, कहां क्या होगा, क्या है ये, डेर्ड साल पहले कहा था कि टिकेट दिलवाऊंगा, और पांच करोड बाकी के कौन लॉट आएगा, बाकी की क्या करोगे, बाकी की पैसे तो पार्टी फंड में चले गए, अगले एलेक्शन में तुम्हें टिकेट दिलाने के लिए पैसे चाहिए न, मैं मिनिस्टर हूँ भाई, मुझ पर भरोसा करो न, आप पर भरोसा किया, तभी तो ये हाल सुनना, बचपन से ही मैंने फाइट स्टार होटल का सपना दिखाए, और ये ठहरे मिनिस्टर, काफी नाम कमा चुके हैं, तो हमें अच्छी जमीन कहीं भी मिल सकती है, और होटल बना सकते हैं, ये हमारा बिजनिस होगा, मुनाफा ही मुनाफा, बिजनिस, वो भी आप लग कर आप लोगों को सडक पर ले आउंगा, पैसे तो कल और कमालूंगा, अमेरिका जाके अरबपती बन सकता है, मुझे दलाल बोलता है, मैं दलाल हूँ, लगता है मर गया, बचपन से अपने बाप की भी नहीं सुनता हूँ, कोट में तो मैं सिफ बोलता हूँ, लेकिन बाहर करता हूँ, इसे तो पैसे की एहमियत तब भी नहीं पता थी, जब ये अमेरिका गया हुआ था, अरे, ये क्या कर दिया रवी, दिखाए नहीं देता, दल्ले को माल डाला, अब तीन करोड तेरे और दो मेरे, ये गौवर्मेंट गेस्थाउस है, इसलिए तो मारा, अगर त करीट चली जाएगी, वो क्रिमिनल लॉयर नहीं है, क्रिमिनल है, उसका बाप भी एक क्रिमिनल था, मैंने तुमसे छोटा सा काम कहा था, वो भी तुमसे नहीं हुआ, कहीं जाके डूमरो, तुम्हारी वज़े से बढ़ गई है, अब शुगर लेवल भी बढ़ जाएगा, अब गारी में बैठो, एक अमाग आएगा, बोलो रभी, कहाँ परो, पुली स्टेशन में, अर्जिंटली अम्बूलेंस लेकर मिनिस्टर गेस्ट हाउस पर आओ, हम, कौन है है, एनाराई, बात ज्यादा उड़ रहा था, ये देश भग्वी ना, कहां कहां से घुम के यहा अच्छे एक बात बताओ, छोटे बाबू ने फोन किया, मुझे भी फोन किया था, बोल रहा था अर्जंट बात करनी है, अर्जंट, ये क्या, इन लोगों ने यहां अटा जमाली है, कौन है ये, ये अमीरपूर के टपोरी मवाली है, एक नंबर के चोर है, स्वामी जी, आपके दया से श्रंकरबाग का केस कोट में सेटल हो गया, पांच करोड का प्रॉफिट हुआ है, तस परसेंट, पचास लाख आपका, ये आपका कोटा, ये कोटा नहीं है, भेट है, स्वामी जी को कोटा दे सके इतनी हैसियत नहीं किसी की, आपकी किरपा भक अगर तुम डियस पी बन जाओगे तो कितना कमाओगे, पचास करोड और तुम लोग इस खजाने का महा मंतरी कौन है, पता लगाओ, और कौन, वो पगड़ी बांदे हुए गुरू जी है, तो महा मंतरी के साथ मेरी मीटिंग अरेंज करवाओ, आप बात क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप ध्यान में थे न, समय मिले तो मनुष्य को ध्यान लगाना चाहिए, इस से मनुष्य की प्राण वायू बढ़ती है, बोलिए क्या कहना, स्वामी जी की बारे में आपका क्या ख्याल, हमारा ख्याल क्या है, साक्षात विश्ण आप कैसे कह सकते हैं, हर चीज का कारण जाना मनुष्य के लिए जरूरी है, क्या, ऑक्सीजन क्यों जरूरी है, इसका कोई कारण है, क्या, जीवन के लिए सूरी के किड़ने चाहिए, इसका कोई कारण है, क्या, जब भी भगवान को भक्तों की याद आती है, वो पधारते ह और हम लोग उनका आशिर्वाद देते हैं मैंने कहा था ना इसकी अकल थोड़ी कम है हम भी सेवा करना चाहते हैं अच्छा बताई ज्यादा कुछ नहीं सवामी जी की तरफ से भक्तों के लिए हम एक ट्रस्ट बना कर भक्तों की सेवा करना चाहते हैं था अच्छी बाट राजनितिग्या और पुलिसALKंरा दिख रहे हैं चलिए चियानबे, सतानबे, एठानबे, अरे यार, उस बिल्डर ने हमें कितने ज्यादा पैसे दिये थे, लेकिन ये तो मुझे बहुत कम लग रहे हैं, अभी बाकी के पैसे किसे मांगने जाएंगे, ऐसा क्या, सारे पैसे हमें समाल कर रखने होंगे, हम अब किसी पर भरोसा नहीं एक विशेष प्रयोजन था, ये नहीं जानती कि ये सब आपका किया है, ये आपके नम से टरस्ट बनाने के लिए आपके अनुमती चाहते हैं, अब आप जाहिए, जो और आपके भक्तों की सिवा करना चाहते हैं, देखिए, सूरिय को टॉर्च की लाइट की जबाश नहीं पता है इनसे आशिरवात दिलाने के लिए आप लोगों को लाया था अब आप जाईए जय हो स्वामी जी की हम अब कृपा करके जाईए स्वामी जी अगर ट्रस्ट की पेपर पर साइन कर दें तो ठीक है दीजिए कुछ मत करनों शुब हो यह ट्रस्ट बहुत जल्दी उंचाई पर पहुँचेगा सामी जी आग्या दीजिए आईए क्रिमिनल लॉयर है यार बहुत चालाक आदमी है अपने बस इतना टाइम निये रहे रात को ही पचास लाक लेकर चले जाएंगे किसी दूसरे ठीकादयों पे अपनी लाइफ तो सेट हो गई बाबा अब अमे कोई नहीं रोक सकता है तुम्हारे पास यह सेलफोन कहां से आया दुकान से खरीद के लाई खरीदने के लिए पैसे कहां से आये आप जो पैसे वहापर ढून रही है ना उसी से मैं यहां तुमसे बात कर रही हो, पैसे चोरी करके सेलपोन खरीद लिया, बेशरम कहींगी, तो और क्या करूँ मैं, बिगरी खत्म होते ही, शादी-शादी करके मेरे पीछे पड़ गए, एक तो किसी से कुंडली नहीं मिलती, उपर से लोग दहेज मांगते हैं, इन सबसे प बेटा मुझे बोलना था, मैं लेकर आता, छोड़ो ना, भूख लगी है, खाना लगाऊ ना, खाना तो लगाती हूँ, लेकिन तुम दोनों बाप बेटी, मेरी बात सुन लो, मैं मेरा एक पैसा छोड़ने वाली नहीं हूँ, वसूल करूँगी, हाँ अलो, जीजु कहां हो, घर पे, आपको बोला था ना, कि हमारे अपार्टमेंट में भगवान आये हैं, कृष्णानन स्वामी, बहुत ही चमतकारी है, अपने शक्ति बाबू बिल्डर है न, कर्जे में थे, वो स्वामी जी से मिलने के बाद, राती रात कर्ज से मुक्त होकर बड़े आदमी बन गए, वही क्यूं, मुझे शुगर था, बाबा की कृपा से मेरा शुगर भी चला गया, आप तुरंट खुश्बू को लेकर यहां पर आ जाईए, एक ही महिने में उसका दोश मिठ जाएगा, और उसकी शादी हो जाएगी, देख, इस हफते मुझे में आता हूँ. प्रिशी वहां चलते हैं रिशी आहां आ रहा हूं चल्दी खोड़ा हां आ गया गया इस वर कोना गया यह देर क्यों लगा दी इसकी तो क्या दीदी जीजु नहीं है उनका हमेशे एक ही जवाब रहता है विजी हूं एक हफ्ते में आ जाएंगे बुल रहा है ना ठीक है हमारी भगवान की कृपा है ना आ जाएंगे चलिए अब लोकी है प्रम शुकर देख लेंगे वह दम पेक्ट नोग यह प्रकड ऑगया इसकी वह पागल हो गया क्या मरवाएगा क्या तू अब चलना चलते चल्दी कहां जाना है अब बागल हो गया क्या क्या हुआ और तूजय ने मच्छर कांटर अबै तुझे मैंने उसको पूछ रहा हूं पूरी स्टोरी सुनने के बाद दिमाग काम नहीं कर रहा है अब जब टाइम पर दारू नहीं मिलते ना तो यह हाल होता है अब उसका फ्यूज उड़ गया लड़की देखके और नहीं तो क्या अपने नसीब में गरीब होना लिखा है अब तो अ करता यार दिमाग काम नहीं कर रहा बस दारू ही रास्ता है दिमाग खराब है तो दारू की जगा जूस पीरे मुझ से कोई अच्छे बाद निकली नहीं सकते हैं सोजा हमेशा बखवास करता है सोजा हुँच है बाद करता है स्वार है अब श्याज़ के अवर संगा हाँ हाँ सोगेए जय को आघो, आख जय उता है न क्ही उता है जय के आख जय को अ ईय को अ तीवी देकलता हूँ इवी देकलता हूँ क्सक्स क्यारे, तु यहाँ क्या कर रहे? क्यों बेटा, यारका मामले? क्यों गलता हूँ क्यों यह भाई यह अब तो पेना दिये जगा दू क्या? क्यों बगवान यह भाई इसे मैं अपने याद के लिए रखनू इसे लावे अरे एक तो मेरे याद के लिए छोड़ दे ले ले जोड़ दे ले मुझे बोल रहा ला तेरा क्या बिगड़ जाएगा और नीचे इसा दूमनों त्वान याकर पेना दे वह कुफ कहेंगा इसकी कुंडली में दोश है शादी नहीं हो रही अब आप ही कुछ कीजिए ताकि इसकी शादी चल्दी हो जाए स्वामी जी स्वामी जी बेटी स्वामी जी आपकी बेटी के दोशों पर नजर डाल रहे हैं इनकी शुप द्रिष्टी आपकी बेटी पर जितनी देर पड़ेगी अच्छा होगा ठीक है चल्ट मेरी फिरवेन निकल रही है कुछ कर उसे रोकना यार कुछ करता हूं सुनिये हां बहन जी स्वामी जी ने आपको 21 दिन रुखने को कहा है क्यों स्वामी जी वो इसलिए 21 दिनों तक सीता जी ने जब शिव जी की प्रात्ना की थी तो उन्हें राम जैसा वर मिला था बेटी भ अवश्य बिलेगा पर इसे करना क्या होगा स्वामी जी सुभा और शाम को भजन किर्टन और रात्री को पूजा अर्चना यही तो मूल मंत्र है सारे दोष्ट स्वामी जी के क्रपा से दूर हो जाएंगे आप भी तो कुछ कहिए स्वामी जी की जय हो अरे किसकी क्या पूजा पूजा मुझे तो उसकी नजरही ठीक नहीं लगी 21 डेज मुझसे नहीं होगा मेरी बास सुनों यह सब कैसे हैंनल करना यह मुझे पता है समझ गई ना आंटी आप इतनी पतली कैसे हो गई तुम्हारी फ्रेंड जैसी बेटी होना तो जिन्दा रहना भी मुश्किल है लेकिन अब कर भी क्या सकती हूं आंटी आपको पता है हमारी सरकार एक नए स्किम लेके आई है और यह स्किम पढ़े लिके लड़कियों के लिए है इसके ल दिली जाना होगा और इसकी जानकारी लेनी होगी आप कहें तो मैं खुश्बुक लेके दिली चली जाओ दोनों ने मिलकर अच्छा प्लान किया है तुम लोगों को क्या मैं पागल लगती हूं जो तुम्हारी बात मान लो 21 तक यहां रहकर अगर पूजा नहीं की तो तुम कोई आकर इस पर गिर गया मुझ कोलती है तो छूड बोलती है अब तुम्हीं से कुछ समझाओ गलत है वेटा ऐसी बात मत करो अब तुम मुझे ही देख लो शुगर की वज़े से में कितनी बार हॉस्पिटल गया स्वामी जी की कृपा से शुगर चला गया देखो एसे कुछ रही है मेरा ही नसीब होता है कुछ बो एक बार हमारी बात मान लो ना बेटा ओ ये क्या किरहे है मामा जी स्वामी जी की सेवा में हूँ स्वामी जी एसी टीशर्ट पहनते है क्या ॹपाहरा हूं सब पागल हो गया है डागवानाद नादान है कुछ भी बोल देती है शमा कर देना इसे सिदेश बाबा की मेरा फोल जिसकी सी को पहले मिला है वहां आकर की समय में अभि तक मेरी टीन शादिया हुई है एक भी शादी निभा defence पाई तीनों ने मेरे पैब सें स्वामी जी जिन्देगी में हार चुकी हूँ स्वामी जी तुम्हारी कहानी सुनकर मुझे भी संसार से विरक्ति हो गई और जो धन तुमने पाप करके कमाए हैं हमें दान कर दो और हाँ अगर तुम मेरी एकांत में सेवा करोगी तो सुखी रहोगी बेडरूम में कहीं सीसी टीवी कैमरा तुनहीं है आप भी ना स्वामीजी मैं तुम्हें दूंगा एक फल जिससे तुम्हें मिल जाएगा तुम्हारे सारे कष्टों का हल आपकी दक्षिना स्वामीजी शिदेश बाबा की तो ऐसी कित ऐसी कौन है यह अरे मारो इसे मैं आप लोगों का हुस्सा समझ सकता हूँ लेकिन मैं आप ही के लिए काम करने वाला आप ही में सेख हूँ मेरा नाम डॉक्टर चैतन्या और मैं एक नास्तिक हूँ इस तरह के टुच्चे जादू मैं इससे बेतर कर सकता हूँ जिसे आप एक भगवान का ओधा दे रहें वो एक धोंगी है किसी चौराये पर जादू के खेल दिखाने वाला ये कोई महत्मा नहीं बल्कि 420 है मुझे आप जैसे भक्तों से कोई शिकायत नहीं बल्कि भक्ती कि आड़ में आप जैसे भक्तों की आखों पर पट्टी बांध कर चूना लगाने वाले बाबाओं पर घुस्सा आता है छे महीने इस आश्रम में रहकर कुछ मी समझना बाकी नहीं रखा मैंने दस साल पहले इसके अकाउंड में पांच हजार रुपे भी नहीं थे और आज इसके अकाउंड में दीस करोड बैंकॉक में मसाज करवाता है श्री लंका में गैम्लिंग करता है यह इस राक्षस का कच्च चच्च यहाँ भी लोगों का पैसा है ओफिसर दीस कमेर अरेस्ट अं अ फब तुमसे किछ ने कहा किuar वान बोलते हैं सब लोग बोल रहे हैं जो चाहिए वाप से मांगकर रोओं सब लोग őं नहीं है वो नीचे गया है ठीक है मैं उसे नीचे जाके ढूंड लोंगी ओ ममी ममी तुम यहां कब आई पापा के ओफिस जाने का टाइम हुआ है तु गुड बॉय है ना चल नीचे चलते हैं नहीं बेटा बाबाजी को तकलीफ नहीं देते हैं चलो नीचे चलते हैं तुम जाओ आप नीचे चाहिए मैं थोड़ी देले में इसको भेजता हूँ फ्रभाट आप अब बौलो क्या चाहिए तुमें लगे तुमैं कोशिश करूँगा बताओ क्या चाहिए तुमैं मेरी ममी और पापा घर से बाहर नहीं जाने देते ऐसा करो की मम्मी पापा दोनों मुझे कर से बाहर आने दे बस इतना ही कोई बात मैं list सिखाताहू तुमें जब तुम्हारी ममेट तीवी देख रहा हो ना तब चुप केसे यहाँ जाय करो तुम पर तुम्हें प्रोग लिया क्या कि इची है इची ओके ती ती कल की मुणलाइट बहुत अच्छी थी ना सच में उस मुणलाइट में तुम और भी स्यादा उपसूरत लग रहीं थी अच्छा क्रिष्णन्द स्वामी की कुशिश कर रहा है तो अब क्या करना बता कुछ भी हो आज इससे बात कर के रहूंगा अच्छा होई जरा सुनिए आजी आप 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 से कुछ कहना चाहते हैं जल्दी आईए तो आप क्यों आ रही हैं क्या आपको फिर से शादी करनी है क्या नहीं ना तो जाहिए ना आप जाना नेक्स्ट वीक हम लोग कहीं बाहर गुमने चले क्या रहे बाबा के बाल जाता हूं बोलकर यहां क्या कर रहा है वो नहीं अंकल वे अंकल प्रभू को गाना गाएगा देखिए कोई ना कोई मिलता है तो प्यार तो हुई जाता है मुझे भी हो सकता है तो इनसान की क्या हैसियत कि वो दो प्यार करने वालों को अलग करें हमें तो प्यार को संजोना चाहिए अलग नहीं करना चाहिए ये तो पाप है अगर प्यार कदिया किसी में चल जाए और वो इसे समझन की कोशिश करें तो तो समझो उसका जीवन सभर और यही बात कहने के मैं यहां आया हूँ प्रेम को पाप समझता था अगर आज आप प्रेम की परिभाशा नहीं संझाते तो इन दोनों को कभी माफ नहीं करता हूं स्वामी जी मुझे क्षमा कर दीजी आपके आशिरवाद से अभी दोनों की शादी करवाए तूंगा चलता हूं स्वामी जी अचाता है कि मुझे अवे क्या है यह सब्सक्राइब ने पालक की डाल है जो तुने करतूत किया ना उसे यहीं मिलेगा एदरापदी बिर्यानी खाने की बात नहीं कर रहा हूं मैं अपनी हीरोईन की बात कर रहा हूं यार बुरा फस गया हूं भाई फ्लैन कुछ और किया बात किसी और से हो गई इसलिए तो मैंटर फस रहा है भाई अब देखना क्या होगा मेरा फोन मेरा फोन कहां गया मेरा फोन कहां चला गया क्या हुआ क्यों शोर मचा रही हूं स्वामी जी मेरा फोन गायब हो गया फोन गायब हो गया चिंता मत किजिए तुम्हारा फोन जहां भी होगा स्वामी जी अपनी दिविधिष्ट से बता देंगे स्वामी अब का आदमी उसकी जेब में तुम्हारा फोन है अध्भुत महाध्भुत कमाल हो गया कमाल हो गया 15 साल आठ डिस्ट्रिक्ट चालीज गाउं 172 पुलीस टेशन 272 एसाइस सी आईस दोस्तों पुलीस वालों ने मिलकर इस चोरी का पता लगाने की कोशिश की लेकिन फिर भी पता नहीं लगा पाये क्यूंकि मैं इतना बड़ा चोर हूं लेकिन आपने बिना किसी मुश्किल से इतनी आसानी से मुझे पकड़ लिया आखिर कौन है मुझे पकड़ने के लिए र कि प्रेख और फॉन मुझे देते सालगा मेरा अच्छा था ना बकवास मत था थो कर अच्छा था या रखना मेरे भूते हुए तुमारा ये भेदाज को हुआ है यही चोटा होता है दर्थी में आने से पहले ये भेदाज आपक्यों यहां यहां पर महाभारत सुना रहा हूं कि भगवान श्री कृष्ट की पेमेंड लेने में कलाऊंगा यह फोन जिसका है आकर ले जाए कि स्वामी जी भावी जी यहीं आ रहे हैं मौक अच्छा है स्वामी जी 2013 में मेरा स्कूटर चोरी हो गया था आप दिव त्राफिक जाना रहा है अरे सिर्फ ट्राफिक की छोड़ी इसले डेवल्लप्मेंड पर भी तो असर पड़ता है न ओहोदे लगता है ना तुझे क्या फिकर करनी है उसकी अरे सुन अप क्या हूँ आ मा तू इस आदमी को जानता है न में तेरा कुछ पैसे वैसे का लेंदीन है क्या क्या आपको क्या लगता है उन्हें और क्यों काम नहीं है क्या और वैसे आपको पैसे की क्या जरूरा अरे सभी को काम है और तुझे तो काम से फुर्सती नहीं काम के लिए तेरी जान उपर नीचे होती रहती है जब देखो पैसा पैसा अरे तुम गाड़ी चलाओ ना भाई सीरे जाकी बोल दीजे कुछ कड़बढ होगी तो हम देख सवामी जी क्या कर रही है क्या बात है स्वामी जी स्वामी शब सुनते ही मेरे दिल में दर्द हो जाता है ऐसा क्यों स्वामी अरे नहीं मैं सर्फ एक लड़का हूँ स्वामी थोड़ी ना हूँ वो तो तुम्हारे चक्कर में रुग गया वरना कल्ती खा लेता कपका मैंने तुम्हें पहली बार मंदिर में देखा था तब से मेरे दिल नाजाने क्यों बेचैन सा रहता है कि उसके बाद जब तुम्हें यहां देखा तब मैं समझ गया कि यह उपर वाले का इशारा है इसलिए मैं यहीं रुग गया सिर्फ तुम्हारे लिए वरना मैं तो कैसे हुई अभी तुम्हारी कहानी खत्म करती हूं चोर होकर बाबा हुने का नाटक करते हो अभी तुम वही हो ना जिसने मेरा फोन चुराय था अब समझ में आया तुम लोगों का चोरों का गैंग है तुम सबको अभी बताती हूं रुक जाओ यह मेरे दोस्त के प्यार का मामला है तुम आगे नहीं बढ़ सकती क्या बात में सुनू तुम्हारी आज इस बात का फैसला होके रहेगा आया ना जो भी कहना अभी कह दो बना मैं अभी जान दे दूंगा यारे एक तो मेरा फोन चुराया और उपर से बगवास कर रहा है मैं इदर लव की बात कर रहा हूं तुम लड़कियों को ने जानते नहीं हो इन लड़कियों को आखे देती है भगवान दुनिया देखने के लिए और उनकी आदों में अगोजाते हो और यह क्या करें घर जाकर सोफ़े पे आराम से पसर जाती है और टीवी चालू करके म्यूजिक सुनती है आधी रात को एस लड़कों को स्माइली बेज़कर चैटिंग करके खुश हो जाती है लड़कियां खुष्बू। स्वामी जी! माप स्वामी यह बाबा या स्वामी नہीं! सब चौर है! पुरी गैंग की इन वोह से दिखोई के इस धोका दिया यृ क्या? स्वामी जी और चौर बना दिया तुझे? स्वामी जी ये तो पूजा से छुटकारा पाने के लिए ये सब बोल रही है जब भी मूँ खोलेगी छूट बोलेगी मा सच कह रही हूं मैं तू चुपकर सच बोलू तो यही चोर है इसने क्या किया पता है मेरे कबर्ड में रखे हुए पैसे इसने चोरी किये और उससे सेलफोन ले लिया अब देखिए आप सब को चोर बोल रही है अरे ये सही तो कह रही है हम लोग चोर ही को है तो फिर हम जगला क्यों कर रहे है आप चाहे कुछ भी कीचिए पर इसे थोड़ी से अकल दे देवी मा मैं अको कैसे समझाओं अरे भाई इससे तो हमें सिर्फ भगवान ही बचा सकता है भाई ये तो वही है बैंक में इसी के तो पैसी चोरी किये थे आप शूरो जब कैरेक्टर में आ जाओ मुक्ती चैनल के प्रोगाम के जाए कुछ तकलीफ है इसलिए बाबा के दर्शन के लिया है ठीक है आपने यहां कर बहुत अच्छा किया सामी जी के दर्शन करके आपका जीवन सुक में हो जाए बाबाजी के बारे में लॉयर रवी जी ने बताया किसी और के कहने से आप यह नहीं पहुंचे स्वामी जी का बुलावा आया तभी तो आप यह पहुंचे है प्रणाम बाबाजी हमें आशिर्वाद दीजिए सुधा सुधा यह क्या हुआ सुधा भाब बिल्कुल मत घब राइए स्वामी जी बहुत शक्तिशाली हैं इनकी शक्ति से ही यह चेतना हीन हो गई सुधा यहां कोई डॉक्टर है क्या डॉक्टर सुधा कल्या सुधा डॉक्टर मेरी सुधा क्या हुआ वाबाजी यहां अनिकी वजय से मेरी बीवी प्रेगनेंट हो गई बाबाजी यह आप इकी महीमा है बाबाजी यह आप इके आशिरवात से हुआ है शादी के बाद दस साल से नजाने मैंने कितने मंदिरों और हॉस्पिटल के चक्कर लगाए है नजाने कितनी दवाईया और जड़ी बूटिया खा चुका हूँ बाबाजी आप मेरे भगवान है बाबाजी मेरे नहीं आप सबके भगवान है बाबाजी मूर्ख है आप लोग आपके पास दिमाग नहीं है दिमाग नहीं आपके पास ऐसे बाबाजी कश्टदूर करने वाले बाबाजी प्रेगनेंट को इन चार दिवारों में कैत करके रखा है आपकी महईमा सबको बता चलनी चाहिए पूरी दुनिया को बता चलनी चाहिए झाल समझ गया शुक्रुवार को आने वाले शुक्रुवार को मुक्ति आपका लाइफ डेलिकास मैं अरेंज करूंगा बाबाजी आपकी महिमा को पूरे राजी को मैं बताऊंगा बाबाजी सुब़ हो गई मैं अभी तक सीम नहीं बनाओ भाई तुम क्या बोल रहे हो कितना टाइम नहीं है पहले बुढ़े को टपगाने का प्लान करो उसके बाद मुझे फोन करना जहां बैस अब देख लूंगा कुछ नहीं और आपना ही फंटर है सब को कुछ ना कुछ बनना है किस किसी को कॉरोपरेटर किसी को मिनिस्टर और किसी को कलेक्टर ये सब छोड़ो तुम बताओ कल स्वामी जी के लिए मैंने एक प्रेस मीटिंग अरेंज करवाई है आप आएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा अरे क्यों नहीं आऊंगा पॉलिटीशन हूँ तो प्रेस मीटिंग में तो आना ही पड़ेगा जाओ मैं आऊंगा अच्छा वो सुन्दर की जमीन है ना अरे वही जिस पर हम होटेल बनाने वाले हैं मैंने पर्मिशन के सारे पेपर बनवा लिया है तुम लेट हो गए मैं कभी लेट नहीं हो था एक बार मीटिंग खत्म हो जाएगे ना ऐसे दस होटल बनेंगे फरोसा रखो परोसा तो है अच्छा ये बताओ प्रेस मीटिंग कभी कल ही शाम पांच बजे साड़े पांच बजे आऊंगा सवामी जी के पैर पड़ भाई अब ज्यादा रोमेंटिक बत हो कली बहुत बड़ा जगड़ा हुआ है वो लड़की बहुत गुस्दे में हो की अरे जो ना स्वामी स्वामी मुझे बचा लीचे स्वामी स्वामी, आप इमेरी उंपीद है आप भी मुझे बचा सकते हैं स्वामी अगर आप सहएब नई देंगे तो खुद्धुस्शी के अलावा और कोई रास्ता नहीं होगा मेरे पास क्यान है यां मेरा नाम है प्रकाश क्याह स॥ामी जीने के लिए कोई सहरा नहीं बचा, इसलिए आपकी शरण में आया हूं, स्वामी, मुझे सहरा दीजिए, स्वामी, पेटा प्रकाश कुमार, तुम्हारा नाम सिर्प प्रकाश है, लेकिन तुम्हारे जीवन में अंधेरा ही अंधेरा है. दुखी मत हो, यहां पहुँच पाया, इसका मतलब बाबा की किरपा तुमपर है. जीवन में कुछ प्राप्त करने के लिए यहां सेवा करो बाबा का अशिरवाद सदा तुम पर बना रहेगा धन्यवाद स्वाम मेरे लिए इतना ही काफी छोटे बाबू गुरुजी ये पढ़े लिखे लगते हैं इन्हें ट्रस्ट में कोई काम दीजिए अवर्शे गुरु तुम झाले करे मतरा प्राप्त करेंगा थार थारे करेंगा तुम आड़ुट दीवाद प्राप्त प्राप्त प्राप्तिंटाप्त करें बादे लिएर वजब? खुश्बू दूर रहकर ही बात करना मुझसे तुम्हारे पैर को छूकर लगता है जैसे मेरे पूरे शरीर में कीड़े रहेंग रहे हों यह भी कोई जिंदगी है एक चोर की तरह जीना एक धोंगी स्वामी बंद कर जी ही क्यों रहे हो इससे तो बहतर है मर जाना हुआ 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 है आप हुआ है हुआ है ये बात सच है कि मैं एक चोर हूँ लेकिन ये भी सच है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ अगर तुम मेरी जिंदगी में नहीं रही तो ऐसा लगता है जैसे प्यार नाम की चीज ही नहीं है एक बाद तो साफ हो गई, कि पैसों से प्यार नहीं ख़ियद आ जा सकता, जबसे तुम्हें मंदिर में देखा है, उसके बाद देखनी के लिए बेताब हो गया, एक बार तो यहासे पैसे लिक निकल ही रहा था, लेकिन तुम्हारी वज़ा से मैं रोक गया, किसी के लिए अपना जीवन बदलना यही तो प्यार है क्या ये सच्छा प्यार नहीं है पता नहीं पहली बार जब मैंने तुम्हें मंदर में देखा तब तुम मूर्ती की चोरी कर रहे थे और यहां आकर एक धोंगी स्वामी का नाटक कर रहे हो तुम पर कैसे यकीन करूँ यह मुझे समझ में नहीं आता प्यार का मतलब यकीन भी तो है न तो तुम्हें यकीन दिलाने के लिए मुझे क्या करना होगा ऐसा कुछ जो मुझे सच लगे सच का मतलब इतरे सुबूत काफी है उस कृष्णान स्वामी की पोल खोलने की आप लोगे काम कीजिए कल शुक्रवार ठीक पाच बजे उसने प्रेस मीटिंग रखी साड़े चार बजे आश्रम के आसबास पुलिस फोर्स लिकर आ जाई कल सिर्फ इस बाबा के बारे में बात नहीं करे बल्कि भगवान के नाम पर भक्तों को बेवकूफ बनाने वाले हर बाबा को लपेटिंग और उसके बाद यह सारे बाबा लोग बेबी बन जाएंगे इनकी धोती फाट दुखा जल्दी चल हमें प्रेस मीट के लिए जाना है प्रेस मीट के लिए हमें क्यों जाना है पहली यह मीटिंग कब स्टार्ट होगी थीक पांच बज़े शुरू होगी आप आ रहे है ना दस मिनट लेट आऊंगा पहले आने पर लोग सोचेंगे इसे कोई काम धंदा नहीं है सर बोली सर काओ नीचे हैं सर अपने सब लोग आ गए गुट दस मेट पे उपर आजाओ ओके सर अभी आए सर साड़े पांच तक थाबा बोल तो ओके सर उपस्तित सभी भक्तों को मुक्ती चैनल के ओडियंस को मेरा नमशकार आज का दिन बहुत ही खास है यहां की ओडियंस के लिए हमारे चैनल के लिए ये एक यादगार दिन होगा क्यूंकि आज हम एक आम इंसान का परिचे नहीं करा रहे हैं साक्षात भगवान का परिचे क संभवामी युगे युगे पाप के अधिक बढ़ जाने से दुष्टों को दंड देने की नियत से भगवान विष्णों को प्रिथ्वी पर अवतार लेना था परन्तु वो अफ्तरित हुए ना मनुष्य रूप में पैदा हुए ना देवता की तरह प्रगठ हुए परन्त सबको एक साथ हत्कड़ी पैनाएंगे ओके सर आप सबको मेरे नमस्कार मैं अपने भगवान के बारे में आपको क्या बताओं जब इस शहर में आया तो मेरे पास कुछ भी नहीं था आज उसके कृपा से सब है और इसी भगवान की किरपा से आज मैं आपसे बात कर पा रहा अब मैं इस भगवान के बारे में क्या बताओं ये तो साक्षात क्रिष्ट भगवान है जै हो क्रिष्ण अलंद स्वामी के अब हमारे ट्रस्ट के सदस्य लॉयर रवी बाबू बात करेंगे हमारे देश की अदालतों में गुनेहगारों को सजा दी जाती है लेकिन आप मुझे बताइए क्या गुनेहगार कम होते हैं नहीं होते ना इसका मतलब है कि आज के इंसान कोट से मिलने वाली सजा से ड़ते नहीं है मनिश्यों का हिर्दे परिवर्थन करके उन्हें सद मार्क दिखाने के लिए ही यहां स्वामी जी आए कृष्ण अनन्द स्वामी जी की जै हम दस मिनिट में मिनिस्टर साब आ रहें तब तक इंदिसार करो हम पुलिस का है नीची है सर उनसे को जल्दी ऊपर आजाए ओके सर आप सब का हार्तिक स्वाकत है मैं यह देख रहा हूं कि आप सब लोग मुझे भगवान का रूप मानते हैं लेकिन हकीकत यह है कि मैं भगवान नहीं हूँ मैं एक चोर हूँ मैं क्या कहा बाबा खुद को छोड़ बता रहा है अब गाड़ी रोख प्रेक लगा किसी ने मुझे सच कहने को कहा है और इसलिए मैं सच कह रहा हूं मेरे चीवन में सरफ दो ही सच है पहला सच मेरा प्यार है और दूसरा मैं एक चोर हूँ लोगों नहीं बोला कि हमने धोखा खाया से सी टीवी कैमरे से भी पता नहीं चला डाउं की लोगों पर भी अट्रेक नहीं हुआ राज की लोगों को और प्रेस वालों को बुला कर सब के सामने बोला कि मैं भगवान नहीं एक चोर हूँ बाबा ने आकर ऐसा क्यों कहा होगा हम आपको पल-पल की ख़बर देते रहे हैं पहला सच मेरा प्यार है और दूसरा मैं एक चोर मेरे पती को कुछ नहीं होगा ना डॉक्टर ट्वंटीफोर आवर्स तक कुछ नहीं कह सकते सुनिये जी मेरा क्या होगा है बाबा ने तो कहा था क्या ठीक हो जाओगे संत्या नाश उस बाबा का पीपी शुगर सब कुछ आपको पड़ गया है मैं क्या करूँ बाबा का सर्वनाश हो जाए उसके हाथ मेरे टूट जाए लेकिन सर आके हुआ क्या है तुम लोगों ने एक गधे को भगवान बना दिया चैनल की टी आर पी लुड़क गई चेहरमेन साथ की आखों में खूल उतराया है वो मुझे चाली तो सर मैं वहां गया तो मेरी बीवी प्रेगनेंट हो गई तुमारी वज़े से हुई है उसक मेरे जीवन में सरफ दो ही सच है और दूसरा मैं एक चोर हूँ अरे मेरे भगवान क्रिष्ण यह तुने क्या कर दिया यह मैं पहले का तो तो निश्त्र में तर्फ लटक्रेश करणी coffee उनके सच्चा है जानने के बागवान नहीं मुझे धोका दे दिया तो इस दुनिया में जीकर में क्या करूँगा आज या तो हो मरेगा या फिर मैं मरूँगा अब जान लें दोगा चोड़ो मुझे अधिकार नहीं चलिए यह क्या कर रहे हैं अरे क्या रवी तेरी प्राब्लम क्या है उस दिन तेरे लिए निकला था उस सौमी ने सारा खेल बिकार कर दिया उसके बाद सिम का फोन आ गया मैं वहां चला गया तेरे पास आने का टाइम ही मिला बात क्या है अरे मीडिया वालों का मुझे बंक करो बहुत मुश्किल है वह मीडिया है और मुझे उसकी जरूरत है अगर मैंने उंगली की तो मेरे कुरसी का भईये निकाल देंगे लगता है तुम भूल रहे हो 15 केसे मैंने लड़कर तुमें जिता है तभी तुम मिनि अब एक काम कर तीनों को कुछ दिनों के लिए मीडिया से दुर रख मैं कोशिश करूंगा तुम्हारा नाम ना है संभालोगे ओके एक कार निकाल मैं स्टीम बात लूँगा हेलो सिच्वेशन क्या है कल से सेम सिच्वेशन है और मीडिया वालोग पता चल गया तो संसनी खेस खबर बना देंगे वो लो कहां पर हैं यहीं पर हैं एक काम करो आधे घंटे में एमूलेंस वहां पहुंच आएगी और उसमें स्वामी जी को चढ़ा दो फिर मीडिया तो चप चोरी कीडिं तब भी इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई थी मैं जानता था कि एक नाएक दिन यही होगा लेकिन इसने को सुना नहीं अब नतीजा देख हां नतीजा सोचकर अगर प्यार करना होता है तो मैं प्यार नहीं करता है प्यार मैं हूं रिपोर्टर सुजी, धूंगी बाबा की आश्रम में मीडिया वालों को जाने से रोका जा रहा है, और मीडिया वालों से गलत पहवार किया जा रहा है, आश्रम में चारों तरफ गुंडे फैले वे हैं, सिचुएशन आउट अफ कंट्रोल हो रही है, इस कांड में कि लग रहा है, आगे की जानकारी के लिए देखते रहे हैं, साक्षिटी, अरे स्वामी जी आ गई, स्वामी जी चोर बाबा क्रिश्ण आण स्वामी जी के पीछे आपके लावा और कौन-कौन है, क्या ये सच है कि जन्ता को बेवफू बनाए गया है, और उनसे पैसे एटे बाबा अपने आपको चोर क्यों बलाते हैं, क्या इसके पीछे राजनितिक दपाव है या कोई और बजय है, इस प्रासे के बाद बाबा विदेश भागने वाले ऐसा सुनने में आ रहा है, जन्ता को बताईए कि क्या आपकी मुलकात बाबा से हुई है, आप सब जो भी प् परिक्षा का समय है, भगवान श्री राम चंदर जी ने भी सीता जी की परिक्षा ली थी, इसका अर्थ यह नहीं कि सीता जी ने कुछ अनर्थ किया था, या श्री राम जी ने कोई बाब किया था, यदि हम श्री राम चंदर जी के दृष्टिकोंड से उसे समझने का प्रय सर्फाइबwarNG जताते हैं by घगवान जो भी करते हैं तदे हम लोग उसका खलत अर्थ लगाए कर आलोचना करते हैं सीता जी की परिक्षा रामचंत्र जी की महनता बताता है यह सीता जी की पती व्रत को ही उजागर में ही करता, ये श्री राम चंद्र जी को समाज में आदर्ष के रूप में इस्थापित करता है, वैसे ही माखन चोर का अर्थ ये नहीं कि वो सिर्फ माखन ही चुराते थी, यहां माखन का अर्थ हिर्दय है, अर्थात प्रेम का प्रती, वो सारी बा वाला उसी वर्ग में दुबारा पढ़ाई करें उसी तरह स्वामी जी ने भी अपने भक्तों के बीच में असली और नकली को पहचानने के लिए परिक्षा रखी है उन चोर भक्तों का पता लगाने के लिए ही स्वामी जी ने ये परिक्षा रखी है मुझे पता था कि मेरा भ अब hacktos की परिख्छा ले रहे हैं जसे देखते हैं यह आब के बारे में भग्तों के जिरे हैं माबा हम अज्जानियों के लिए आप ही भगवान है मेरे सुअथ को बचाने वाले आप हो pathah thank you sir तुम्हारा promotion laser thank you very much sir congrats thank you brother मुझय पता है तुम बहुत talented हो समय समय पर भगवान सब की परिक्षा लेते हैं इस बार तुम्हारी थी अगर तुम्हें कुछ बुरा लगा हो तो स्वारी बेसार करें सर गंगराशुलेशंस स्वामी जी की कुछ ड्रामा लग रहा है सर वो बोलता चोर है लेकिन लोग मानते नहीं मीडिया और पबलिका खुब टाइम पास हो रहा है ऐसा लग रहा है यह पबलिसिटी इंस्टन्ट है सर मतलब भगवान के लिए मार्केटिंग टीम काम कर रही जब वो कह रहा था कि वो चोर है तो उसकी आखों की मासूमियत देखकर मैं खुद भी कन्फ्यूज हो गया था वो इतना बड़ा एक्टर है कि उसके सच और को हम में से कोई भी नहीं पकड़ सकता है कि एक काम कीजिए वहां मौझूद लॉयर्स पुलिस पुलिस पुलिटीशन्स उन लोगों की बायोडिट और डीटेल्स मुझे चाहिए हो किसे है एक और बात उस आश्रम को कौन संभाल रहा और कब से संभाल रहा है उसकी पूरी हिस्ट्री मुझे चाहिए हो किसे अब उन आश्रम वाले बावाओं की कुंडली पर ग्रहन लगेगा क्यों बे माइक पर क्या बोले जा रहा था तुम जैसे सड़क छाप को रहने के लिए जगा मिल गई तो स्याधत चर्वी चड़ गई है क्या हां अबैस सत्यवादी की आ बाव कौन है क्या कौन है जाना चाहते हो ना तो फिर वो चोड़े वाब उसे पुछिए है आब भाईया मैंने पहले ही का था ना कि वो पागल है अब क्या हो गया सर उसने कहा तो इसने बोल दिया आप हम ही मारने आ गए अरे कुछ समझ में आ रहा है कि हम किसकी बात सुने और किसकी नहीं कि ना कुछ और करता है एकदम भखवास लाइफ यह वजह चार दिवारी के अंदर सब मिलेगा चल जा हू तंकी सर कमरे से बाहर कदम रखने की कोशिच की तो डिक थीक है कि चार दिवार जो कुछ भी करें लेकिन आश्रम फेमस हो गया है 50 लाख रुपए 50 लाख रुपए 50 लाख रुपए अभी तक तो मैं दुबाई में सटल हो जाता दिमाग काम ही नहीं कर रहा सच बोल रहा हूं मैं एक पैक में नशा चड़ गया उसको खुश मत बोला यह हमारा लंगोटी है क्या बोल रहा है तू अभे यार इसको समझाना वो लोग बहुत खतरनाग लोगे हमें माल डालेंगे वैसे भी प्रेस में बोलने की क्या ज़र होती हम लोग चोर है इसको बोलके कोई फायदा नहीं है हम शकल से चोर लगते हैं सर पर स्टैंप लगा दू एक तरह से तू भ आई भी तो इस टाइम पर आई हो बूट इसका भांडा देखो अच्छे से देख लो मिल गई अब शांती तुमको ओगा अंबर बात पूरी तरह से अब तुमको हमसे और क्या चाहिए उस दिन क्या रही थी कि तू हमको नहीं जोड़ेगी अर्या अभी मार के दिखा तू म चीज़ ज़रू जानता हूं कश्वरू मुझे तुमसे सच्छा प्यार है बाई हमारी अच्छी देन आ गये हैं आप पक्का है मेले बनेंगे तीस रुपए हुए तीन हजार लो ना पैसे पेड़ पे ऊखते हैं ना कभी तीस रुपए की सूरत देखी है भया भया यहां अभी आ गई यहां पर आ गई है वो क्या बोलेगा मुझे पता है ना आपके ठिकाने उमा वो क्या है कि तुमारी पार्टी ओफिस तो चमक रही है यह पार्टी ओफिस नहीं है वो मुझे कुछ नहीं सुनना शादी के वक्त कहा था पेट्रोल पंप है जमीन है दुकाने है उसका क्या हुआ इसके गले में एक तोले के चेन भी नहीं है आप जोड़ता हूं धीरे बोलो स्वामी जी बेठे है जो नहीं कहना धीरे बोलो कुछ नहीं हुआ स्वामी जी मेरी टुटे हुए दिल की उमीद को आप ही बनाय रख सकते हो आपकी वज़ज़ से अगर ही सुधरते हैं तो आपकी बड़ी कृपा हो जाएगी स्वामी जी इस कृष्णयनन्द स्वामी ट्रस्ट में आठ करोड जमा है सर लेकिन अभी तक कुछ तो गड़वड है एक भी ट्रांजेक्शन हुआ तो मोटीव के बारे में पता चल जाएगा तो प्रूफ के बिना अंदर भी तो नहीं डाल सकते ना जब अकाउंट ओपन किया था तब का फॉर्म होगा ना आपके बाद आपके बाद आपके बाद करेंज़ सीट पीस ग्रेट नौमीनिया खुश्बू इसे ये खुश्बू कान है ये खुश्बू कान है ये नहीं जानता सक्व जल्दबाजी में अकाउंट उपिन किया था इसलिए डिटेल्स नहीं ले पाए एक मिल्ट रुको एल्दा माथ क्या कर रहे हो तुम अपना हाद अचाओ क्या कर रहे हो अचाओ कर रहे हो तुम प्यारा रहा है मैं चातो हुमेश आशे रहे हैं चोटू दीदी कहां चली गाई मम्यारे खुश्बू इस तरफा जौँ इस तरफा चारी तेरी कहां चली गई तेरी मैंने देखा था कि यहीं थी खुश्बू खुष्बू, यहां नहीं है, चल, यहां से चलते हैं। क्या? अपने दिन और रात तुम्हारे साथ पिताना जाहता हूँ। और मुझे कुछ नहीं चाहिए। कैसे रहोगे? आज 21 दिन खत्म हो रहे हैं। तो क्या? तुम मुझे अपने घर जाना होगा। और तुम चली जाओगी। और क्या? अरे, ऐसे कैसे? हाँ। हाले। भाई, वो लड़का अपने साथ रामा करके, आज सब में कोई लड़की के साथ में। कौन है वो लड़की? वो एले प्रिशिव की बेटी है। उस पर नशा रखना। इताए। तुम तु मेरे इगारा अगे। तु और क्या करता है? तु महां से चली आई तो तुम्हारे इगारा ना पड़ा ना? ठीक है, क्या है बताओ। एक चीज चाहिए। और वो चीज सर्फ तुम ही दे सकती हो। क्या चाहते हो? तुमने तो मुझ पर जादू कर दिया है। पर मुझे अब डर भी लग रहा है। मेरे हो तुभे डर? तुम्हें पहले मेरे सवाल का जवाब देना होगा। चलो पूछा। मुझ से शादी करोगे ना? तुम्हारे लिए तुम्हें कुछ भी कर सकता हूँ। कैसे करोगे? कैसे मतलब? ऐसे ढूंगी स्वामी बने रहोगे। तो मेरे पापा नहीं मानेंगे। तो बताओ क्या करों? मेरे लिए ये सब को छोड़कर एक नॉर्मल इंसान बन जाओ। अगर नहीं बना तो… मैं जानती हूँ कि तुम मेरे लिए बदलोगे। अरे यार, अब यह क्या नहीं अट अगया? जब कह रहे थे चलने को तब तो नहीं चला तू? और अब कह जा रहे तू? अब यहार रहेंगे तो हम सब फस जाएंगे। कुश्बू मुझसे शादी करना चाहती है, मैं चोर चकाली सब को चोड़ना चाहता हूँ जितने केसिस मैंने लड़े नहीं है, उसे कहीं स्यादा पंध की है। क्या समझता है तू? यह जो तो इतने दिनों से लॉंडिया के साथ इश्क कमीना वाला खेल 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 रहा है ना? इसको क्लोस कर दे वर रना उसका दी-एंड कर दूँगा अगर उसे सिंदा देखना चाहता है तो भूल जा उसे! अगरे ने दूब कर देशा है तो भूल जो सका देखना है तू? वह जांता नहीं है वो किससे पंगाल एडा है साथ वह जान खर दी इसको लेकर लेकर न प्पनूमेश़ता है मुझे खुच्बू के बाद सब्सक्राइब करेंगे नारम से तू सोचा यार यह सब यह सब उस्रावेगा यार तू चल यह सब कुछ में तौर ना लूँगा आजिए तू पर अपने रूम में चलिया है हमारे इस प्रोग्राम में सहायता मांगने आये हैं कैंसर वेशन जो है एक चोटा सा बच्चा यह चोटा सा बच्चा जो कैंसर से पीडित है इसके इलाज के लिए पूरे 25 लाक रुपए खर्च होंगे ऐसा डॉक्तर नहीं कहा है और इसके पैरेंस के पास इलाज के लिए पैसे नहीं है और यह लोगों से मदद के गुहार कर रहे हैं अगर आप मैंसे कोई भी इनकी मदद करना चाहते हैं तो हमारे इस कर दोनन इरिशन नंबर है उस पर ओल तो प्रों गाल भया तूने उसेपने बाप का पैसा संजाए तो क्या त बहुत हो गया तेरा मैं यहां खुश्बू के लिए रुका हूँ अगर तुझे मुझसे पैसा चाहिए ना तो मैं जो कर रहा हूं वो करने दे ज्यादा ओड़ रहा है तू चुप चाप मेरी बात सुन ले मैं कोई छोड लफंगा नहीं हूं अब मैं भगवान हूं भगवान कि वक्त पर आपने हमारी मदद की आप हमारे लिए मैंने तो कुछ नहीं किया सौमी आपने जो पैसे देने को कहे थे वो तो देंगे ना या वामी जी के संकल पर प्रश्न मत कीजिए राम बान की तरह स्वामी जी की बात भी कभी वापस नहीं लोटने वाली है वकील इधर पर रखो और इनका अश्रवात लेकर इन्हीं के हातों से इन्हें दिल्वाओ मुझे खुश बूचाहिए अधरने को पुरे घर में झुटो कलाश्कर ऑपको अधरमें घंदा करती है कि यह पेटी अधर करती है आपको खुझ थापर मिलिये जोड़ राइव सर एंध से अवड़ा करवारिये तेरी यह बेटी उस स्वामी के साथ सूने गई थी ए बहु बद करो उसका हाथ चोड़ो क्यों उस सार है एक दिन मेरे पास ही बेजा इसका सोने के लिए ए तू तो स्विच बोड से करेंट कनेक्शन देने का काम करता है पर तेरी बेटी का कनेक्शन डारेक्ट ट्रांस्फॉर्मर से हो गया है ब्लास्ट हो जाएगा तुम कि बापा आज मेरा बर्दे है बापा ची आज शान का बर्दे है इसके लिए हम पूजा करवाना चाहते हैं ठीक है मा आज शाम को ही हम पूजा प्रारंब करेंगे मम्मी मैं सबको प्रशाद बाटोंगा ठीक है अब यह सब्सक्राइब नहीं बेटा क्यों अब यह ऐसे खा नहीं सकता बापा मैंने तो सेफिसे चनम दिया है लिगे नापने सेफिना चनम दिया आपके आशिर्वाद से आज ही जिन्दा है बाबा आप सच में भगवान है पैसे भी जुआने से क्या कोई भगवान बन जाता है वो सब छोड़ो तुम मुझे भूल जाओ पागल हो गई हो मेरी शादी फिक्स हो गई है यह क्या बकवास है दस दिन में मेरी शादी है अगर तुम्हारी शादी होगी तो सिर्फ वर सिर्फ मुझसे होगी ऐसा नहीं हो सकता کی्यूं नहीं होगा बस मुझे जवाब चाहिए हमने उस स्वामी पर बहुत फ्यूचर प्लान्स किये कल आकर तुम बोलोगी कि तुम ने उसे भुला दिया अब तुम ये करो कि तुम्हें अपना प्यार चाहिए या उसकी जान यह आखरी वानिंग है कि मेरी जान के फिक्र चोड़ दो कल वही आकर तुम्हारे पापा से हमारी शादी की बात करेगा कि करो fedましょう, एक साइब है मुझे भी नहीं पता, सर ऑपा ने अर्जट कॉल कर कर के कहा सभी चैनल पर लाइफ टेलिकास्ट करना है लाइफ टेलिकास्त तब इह तू जो कर रहे है वह सही कर रहा है, जय को कर लो भीनदें स्वाज ने संब किस लिए हैं ट्रस्ट के अकाउंड में 8 करोड है, हम, तुने दमकी दिया न, तो फिर सुन, खुश्बू के घर जाके उसके पिताजी से माफी मांग और कुछ भी करके मेरी और खुश्बू की शादी करवा, सारे पैसे ते रहे, तो सिंदा नहीं रहना चाहिए, जितना बोलो उतना कर, व हम इस राश्ट्र के जितने अनाथ बच्चे हैं, उनकी पढ़ाई का खर्चा उठाएंगे, किताबे वगयरा, सब कुछ हम देंगे, बिल्कुल मुफ्त, इस संस्था को अनाथों की संख्या से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हम ये, दिल से करना चाहते हैं, देख जो अना लाइफ तेलिकास्त है, कुछ भी करोगे तो गरबर हो जाएगी कम समय में ही अपने अच्छे कारे के लिए स्वामी किष्णानंद लोगों के लिए भगवान बन गये हैं वो अपने ट्रस्ट के दवारा लोगों की सहायता करते हैं, जैसे अनात बच्चों की पढ़ाई लिखाई और उनकी देखवाल करना, ऐसे अच्छी कारे वो हमारे समाज के लिए कर रहे हैं लोगों के दान में दिये गए पैसों से बाबा विर्द्ध लोगों के लिए मुफ्थ दवाईयां और जरुरत मन दोगों को वीलचेयर भी महया कराएंगे और लोगों को कपड़े भी दान में दिये जाएंगे भाईया भाईया ए टीवी देखो वो अभी तक चार करोड दे चुका है ऐसे ही रहे तो बाकी के चार करोड भी दे देगा अरे कुछ तो करो कुछ तो करो मेरे भाई कुछ तो करो उसने मुझे चैलेंज किया है सडक चाप कहीं का आज उसका किसा ही ख़तम करता हूं अब पैसे सिर्फाएंगे जाएंगे नहीं हाँ हाँ है ये जोड़ मुझे घृष तो कौड़ी का गुंड़ा मुझे चालेंज करेगा हाँ पाट चौड़े झाल झाल आपके ट्रस्ट हमारे MD साफ देखती है हमारी सरस्टा के तरफ से आपको पांच कौन रुपे देने के लिए बोले हैं हलो मैं सुजाता इंडर्श्ट्री का एमडी बोल रहा हूं ये एक प्रिश्नानन ट्रस्ट है I'm calling from Shilpa and Shilpa Constructions हलो मैं MTR कंपनी से बात कर रहा हूं हम दान करना चाहते हैं हाँ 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 वा मुन्ना तेरे पागलपन की वज़ा से ही दो सो करोड आ गए हैं अब देखना तकदीर कैसे पलगती है ए जानते हो तुम से मुझ से और उस भगवान से ज्यादा पावफुल क्या है वो है पैसा और दान से मिले हुए पैसे की तो बात ही कुछ और है चाहे कुछ भी हो जाए ये बाहर न जाने पाए और ना ही वो लड़की अंदर आने पाए आने जाने वाले सभी लोगों पर नज़र रखो सिसी टीवी कैमरा हमेशा ओन रहे है बहिया में निस्टर साहब नमस्ते नमस्ते कैसे है सौमी जी आपके दान पुन्य का कार्य तो हमारे सीम जी ने टीवी पर देख लिया कृष्णानन ट्रस्ट के लिए दस एकड की जमीन शम्शाबाद में दिये है उसके डॉक्यमेंट्स ए इदर ला उन्होंने कहा मैं ये पेपर आपको खुद दे दूँ ट्रस्ट के निर्माण में जो भी खर्चा आएगा वो सरकार खुद देगी आप इस पर अपने हस्ताक्षर कर देंगे तो मैं ये पेपर उन्हें दे दूगा जय हो स्वामी सी रखो चलता हो स्वामी सी क्यों भाई आप तो ठीक है ना बढ़िया सी एम मान नहीं रहे थे मैंने किसी तरह मनाया एक बात और अपने MP MLA ब्लैक मनी यहां लेकर आएंगे तो बहुत मुश्किल होगी हां और सुन गवर्मेंट सेक्शन के गोडाउन में डब्बे में पैसे भर भर के रखें जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है वो सब फिफ्टी-फिफ्टी ठीक है कुछ भी हो जाए हम यहां से बाहर निकल नहीं होगा क्यूकि इतना हम रुकेंगे उतने पैसे आते जाएंगे मुझे खुश्बुस से बात करनी है बाहर के सिक्योरिटी देखिए बार्डर पे इतनी सिक्योरिटी नहीं होती होगी उगी अचाना काया पर बात ही कुछ ऐसी थी मेरी पतनी की एक इच्छा है कल क्रिष्ण जन्माष्टमी है मतलब आपका दिन है यह आपके लिए विशेश पूजा करवाना चाहती है पूजा के लिए आप मना मत करेगा सोब्सक्राइब कल पूजा के लिए लेकिन सिर्फ महिलाओ कुनी मंत्रन देंगे बाबा कादेश है बाबा काशिरवाद तो चाहिए ना हां अफे पाखल हो गया क्या कल खुश पुआएगी कैसे यार मुझे फोन करके सारी बाते बता दी अक्यले रहने की आधत हो गई है मुझे मुझे उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन अपने बच्चे पे तो ध्यान देना चाहिए कभी ध्यान नहीं दिया उन्होंने लेकिन तुम्हे तो एक सच्चा प्यार करने वाला मिला है उसे खोना नहीं कल कृष्णा अश्टमी है उससे मिलने का मैंने तुम्हारा सारा इंतजाम कर दिया है इतना अच्छा लड़का बार-ब वाल रड़का उन्हुआ बार लुम्हारा तुम्हार। बस हो गया बस बस एई यह सब क्या है इसको अपने घर लेकर की वाई हो अगर वकील को मालूम पढ़ गया तो दोनों को माई डालेगा अरे कैसे पापी हैं आप एक अच्छे पती नहीं अच्छे पिता तो बनाओ तुम किस टाइप के इंसान हो बड़ो का किया हुआ पाप बच्चों को भुगतना पड़ता है बीवी से नहीं कम से कम बच्चे से तो प्यार करो तुम्हारा पाप हमें भुगतना पड़ता है इन मैं जीवन में हमेशा हारता ही आया लेकिन तुम्हें हारने नहीं दूंगा उमा चाहती है कि तुम्हारा प्यार सफल हो जाए तुम दोनों खुशी से रहो बागी मैं सम्हाल लोंगा पापा खुश्बू चलो अंगल मैं मानता हूँ कि मैं खुश्बू के लायक नहीं हूँ लेकिन हम दोनों एक दुस्य से बहुत प्यार करते हैं को अंगल कर का मामला यहीं रहने दीजैना यही बात करें तो बाहर जाके तमाशा क्यों करना और कोई नो कोई होगा यह मुझे अच्छे से पत्राइए थंदे दिमाज में बात सब्सक्राइब को क्या हुआ है कुछ बोल नहीं रहे हैं को बचा लीजे मैं इसके बिना संदा नहीं पाऊंगे बाबाजी ऑस्पिटल क में डॉक्टर्स ने कह दिया है कि मेरा बेटा इशान सिंदा नहीं रहेगा आप इशान को बचा लेजे बाबाजी मेरे बेटे को बचा लेजे इशान बेटा इशान बेटा आंके खोलो इशान एक आण बाबा और आइशो मा को बोलो नहीं रोए ऐसले मुझे कुछ नहीं होगा कि बोलो ना रावा के ब reply बोलो इशान, अपनी आंक है खोलो, मेरी बात सुनर करे हो इशान अपनीे आंक है, लोटे इशान.. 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 कर दुआ दो, कर थो रखन कर, कर दूं हुआ हुआ अगुआ हुआ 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 ए गान् 여 beğनका ह declare temperature कर दूए लो Lau know कि अब बहुत हो गया है अब हम यहां सचले जाएंगे कि मैं कौन हुई यही सोच रहे हो ना धरम के नाम पर लोगों को बेवकूफ बनाने वालों के नाक में नकेल कसने वाला एक नास्तिक हो मेरा नाम चैतन्य तुम्हारे बारे में तहकीकात करके पता चला कि तुम यहां लोगों को बेवकूफ बनाने नहीं आए और असल में प्रॉब्लेम क्या है पता है जब तुम चले जाओगे तो लोग तुम्हारे नाम की समाथी बना कर उसका बिजनस करना शु लेकिन देखिए इशान मेरे हाथों में दम तोड़ गया इशान की मौत की बज़ा तुम नहीं हो और उस कैंसर पेशिंट के जिन्दा रहने की बज़ा सिर्फ और सिर्फ तुम हो वो सब मैंने खुश्बू के लिए किया था सर इससे मिलने के बाद मुझे इसास होगे प्य इंसे मिलने से पहले मैं सिर्फ जिंदगी काट रहा था लेकिन जिदगी क्या होती है इससे मिलकी बता चला अगर जिनसे मैं प्यार करता हूँ वो मेरी जिंदगी में नहीं है तो मेरी जिंदगी एक शम्शान काट है सर देखिये, इसने ये सब कुछ आपकी बेटी की हुशी के लिए किया है और आपकी बेटी भी इससे प्यार करती है, पूछ लिजे इससे आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, दिल बड़ा रखिये और समझ ये ब्लीज मेरी बेटी मेरी जान है सर फिर भी, बिना बताये इसके साथ चले जाने के लिए तयार थी मतलब ये कितना प्यार करती होगी इसे मैं समझ सकता हूँ ये कोई मामूली इंसान नहीं है सर, भगवान है लाखों लोग इससे प्यार करते है उन लोगों को अगर पता चला कि मेरी बेटी इससे प्यार करती है तो इसको भी मार देंगे और इसको भी मार डालेंगे वो लोग अब छोड़िये न सर, अगर ये भगवान नहीं होता तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी सर 20 साल के बाद पी रहूँ आज से ठीक 20 साल पहले मैंने कीता से वादा किया था इसलिए पीना छोड़ दिया था और वो ही वादा तोड़कर मुझे से दूर चली गई और वो और उसका तूट प्यार मेरे दिल में मेरी सासों में बसा रहा चीर्स यह जाम तुम्हें जो भगवान समझते उनके नाम गीता हमेशा कहती थी कि प्यार से बढ़के कुछ नहीं इसमें भगवान बसता है लेकिन मुझे कोई भरोसा नहीं नास्तिक होना हर बात में लॉजिक ढूमता थी उसके जाने के बाद समझ है कि प्यार कोई लॉजिक नहीं, मैजिक है गलती हो गई मैंने कभी प्यार जताये नहीं तो गीता समझती कैसे फिर मैंने देखा तुमारी आखों में वो प्यार, भुश्बू के लिए इसलिए कहता हूँ कि तुम और गीता ग्रेट हूँ, पता है क्यों, क्यूंकि तुम एक दूसरे से बे इंतहा महपत करते हो, फिर भी एक दूसरे को लात मार रहे हैं ये नहीं सोचा कि कौन क्या सोचेगा, बस सच सब के सामने बोलना है कि मैं चोर हूँ इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम ग्रेट हूँ, तुम्हें देखकर समझ में आया कि भगवान क्या है अरे मैं भगवान नहीं हूँ सर अरे भगले, भगवान का मतलब पत्थर, पेड, ओटो या मूर्ती नहीं है, मल कि भरोसा और यकीन है अगर भगवान है तो है और नहीं है तो नहीं है, करोणों लोगों का किया हुआ विश्वास और श्रध्धा इसी को भगवान कहते हैं भगवान बसता है सिर्फ प्रेम में और जो प्रेम में पढ़कर किसी से नहीं डरता उसी को भगवान कहते है, वही तो भगवान है मेरी भाशा में अगर समझना चाहो, तो कोई अगर किसी की मदद नहीं करता, तो वो नास्तिक है, और जिस इंसान के मन में प्रेम और तया है, वो आस्तिक है, चाहे कोई भी धर्म हो, हमें सिर्फ एक ही बात सिखाता है, मन को साफ रखो, हो सके तो चार लोगों की मदद करो, मुझ में किसी की मदद करने की हैसियत नहीं है, सर, मैं तो पुरी तरह भस चुका हूँ, तो क्या हुआ, कोई बात में, इमानदारी से रहने वाला और सच्चाई से लड़ने वाला, इस दुनिया में हमेशा भसता ही, अगर जीवन में संघर्ष नहीं, तो जीवन का कोई अ बोलो, अब ये तुम पर है कि तुम लोगों की मदद करोगे या नहीं, सबी लोग तुम्हें दिल और जांत से चाहते हैं, और तुमसे बहुत प्यार करते हैं, इस देश में हजारों इशान और भी हैं, और उन सब की मदद तुम्हें करनी, मुझे? आँ, तुम्हें, कुछ भी बोलो, वो मान लेते हैं, हमेशा इंतजार करते हैं, उन्हें हमेशा लगता है कि कोई न कोई उनके दुख को दूर करने आएगा, उससे निजात दिला देगा, तो आप ही बताइए मैं क्या करूँ से? लोगों ने तुम्हें भगवान मान कर तुम्हारे आश्रम म इसे 3D होलोग्राम केहते हैं, तुनो, कामरा वाल अगा और वहां बीच में खड़े लोगों तुम्हारे यह क्या है? अरे यह क्या है? इसकी तो जराउक्स कोपी यहां पर आगई अरे सर, जुडवा के वरुन्धवन जैसा है यह सम्थिंग लाग ताट इसी टेक्नालोजी को माननिय प्रधानमंत्री जीने भी इलेक्शन में यूज़ किया था, कोई अगर वहां नहीं है, तब भी ऐसा लगेगा कि वो वहीं मौजूद है, बिल्कुल रियल इमेच, लेकिन इसकी हमें क्या ज़रोत है, सर? गवर्मेंट की तरफ से आश्रम के लिए दी गई जमीन 24 को भूमी पूजन करने का प्लाइन किया गया, और उस दिन तुम्हारी स्पीच सुनने के लिए हजारों लाखों लोगा है, उसे स्टेज के नीचे में एक रूम अरेंज करने बाना, और तुम खड़े रहोगे सिर्फ उसी रूम में और 3D टेकनोलोजी द्वारा, ऐसे, सर वो खुशबूब, जनता को जो चाहिए वो तुम करो, और तुम्हें जो चाहिए वो मैं करो, इसमें तुम्हारी स्पीच है, प्रिपेर करो, याकीन से बढ़कर कोई भगवान नहीं होता और संकल्प से बढ़कर कोई हिम्मत नहीं, और वो दोनों ही तुम्हारे भीतर है, बढ़कर कोई तुमने जमीन मांगी, मैंने दे दी, और भूमी पूजन के लिए जो तुमने तारिक तै की है, मैं आ जाओंगा, और क्या चाहिए, सब कुछ तो दे दिया ना, तुम्हारे आने से, पार्डी के कुछ छोड़े मोटे नेता भी साथ आएंगे, और तो नैशनल मीडिया इसे कवा करेगी, स्टेट में फेमस होते ही दो हजार करोड का बिजनस, और देश में फेमस हुए तो सोच लो, वो क्या है ना, मैं पहली से आगे पढ़ नहीं पाया, इसलिए तुम ही बता दो, एक लाग करोड, जो तुमारी सोच से भी परे है, सीम आ सीम आजाएगा, तुम तयारी करो, आपको बताने की ज़रूरत नहीं, मैं सब जानता हूँ, मिनिस्टर रगु के स्कैम की फाइल मेरे टेबल पर कई दिनों पहले आई थी, सीविया इनक्वारी का ओडर दे दिया है, बहुत जल्द अंदर जाएगा, सर जस्ट वान तिंग उस ट्रस्ट में जो क्रिमिनल रभी है, उसके बारे में भी सोचिएगा, हर किसी का टाइम आएगा, but you are doing a very good job, इन पैसों को जनता तक पुचाने के लिए तुम्हें मुझसे जो भी मदद चाहिए, मिलेगी, okay? Thank you, thank you so much, sir, really appreciate it. So, how is it going? आप कैसे हैं, sir? तुम बिल्कुल नहीं बदले हो चाहता, अन्य, sir. जब तुम आई है सर्वेस में तब भी तुम काम की बात पूछने के बाद परसनल कोईस्टन करते थे, well, in fact, वो तुम्हारा जॉब छोड़ना मुझे अच्छा नहीं लगा था, but अब तुम जो कर रहा है वो बहुत अच जोजन कव है सरेसी 24th 24th, good, I'll come. that and you, I will settle all that. Thank you, sir, I'll take your leave. All the best. See you, sir. एए ना ही कभी मेरी सोच के बीच में आना और ना ही मेरे सपनों के बीच में कल तेरे प्लैन के मुताबिक वो भगवान बनने वाला है उसके पहले मैं उसकी अर्थ ही निकालूंगा भगवान बनाएगा भगवान तेरी आत्मा को शांती दे मैं कृष्णानन स्वामी यहां पर आये हुए सभी भगतों का अभिबादन और अभिनंदन करता हूँ सरकार से मिले 10 करोड से यहां पर शौपिंग मॉल बनेगा यहां पर कोई वंचित नहीं रहने वाला जो इच्छा हो खरीद लो अने जुगादा किया था उसे निभाने ही पार हो उने प्लैन पता चल गया है भगवान मतलब भरोसा करेक्ट और भरोसा मतलब विश्वास अगरा भरोसा अगरा भरोसा ने सर का कोई मेसेज आया मैंने जो वादा किया था उसे निवाने पार हो उन्हें प्लान पुता चल गया है लेकिन तुम्हें जनता के सारे पैसे जरता तक पहुचा नहीं होंगे क्योंकि जनता का भरुसा सिर्फ तुम्हारे उपर है उनके भरुसे को तोड़ना मत इशान की मौत की बज़ा तुम नहीं हो और उस कैंसर पेशन के जिन्दा रहने की बज़ा सिर्फ और सिर्फ तुम हो इस देश में हजारों इशान और भी और उन सब की मदद तुम्हें करो इस अफसर का पूरा पूरा फायदा उठाओ इसे खोने मत तो इस नेक काम को करने का जिम्मा भगवान ने सिर्फ और सिर्फ तुम्हें सौपा है जन्ता के दिल में तुम्हारे लिए जो भरोसा है उस भरोसे को जिन्दा रखते हुआ लगता है तुझे अपनी जान प्यारी नहीं है अगर जिन्दा रहना चाहता है तो सामने से हट जान की परवा नहीं है लेकिन इस कमरे से एक रुपया भी बाहर नहीं जाएगा और अगर जाएगा तो जन्ता को जाएगा अज धव, कि झाले है कि बाहर जो जी बाएग को जो जोframes झाले हो जोगते है थार जाएगा posição करना जाएगा चार थार जाएगा है एक भूबब बहुरों एक बहुते हैं पुलिस स्टेशन से लेकर कोट की चार दिवारी तक बरसों से मैं ऐसा ही खेल खेलता आ रहा हूं और तू मुझसे खेल खेलेगा ठाह वो दो, तक बड़ है खेलेगा पेलेख करिज भुटेंग एर गड़िए थे पाय गुटेंगे! मेरे होते हुए तुम कभी भी इंसान नहीं बन सकोगे स्वामी ही तुम्हें बन के रहना होगा रुपए कितने है दो हजार करोड रुपए सर दो हजार करोड बहुत बदा एमाउंट है अपोजिशन को दिया तो तुरंत अपने 10 एमले उनकी पार्टी में चले जाएंगे पैसे वेस्ट न होने पाएं नाओड़ेज मनी इस एवरिफिंग वो कभी भी कुछ भी कर सकता है तुम्हें काम करो तुक्या कर रहा है तुझे पता है तभी तो कर रहा हूं एक बार फिर से सोच ले अगर कुछ गरबड हो गई तो हम बर्बाद हो जाएंगे अब कोई फरक नहीं पड़ता मुझे कुछ भी हो जाएए पैसा जंता तक पहुँच कर ही रहेगा तुम यह जानती हो कि मैं तुम्हें अपनी जान मानता हूं लेकिन आज इम्तिहान की घड़ी है चैतने सर जो काम छोड़ कर गए हैं अगर मैं वो पूरा नहीं कर पाया तो तुम्हारे सामने आने की मेरी हिम्मत नहीं होगी हमारा प्यार एस बलिदान से बड़ा नहीं है खुश्बू और आपने सही समझा अंकल मैं आपका दामाद नहीं बन सकता शादी के बादेना चाता ता दन्यवाद आप सब लोगाए अब सब की तरह ही एक इनसान पर अब तक मैं पनी जिंदी की जीरा थे क्ष्वार्थी इंसान बनके लेकिन प्यार ने मुझे इंसान बना दिया और आपके विश्वास ने मुझे भगवान बना दिया आज एक जिम्मेदारी मुझे आपके सा इस प्यार और विश्वास ने मुझे सिखाया है कि माया मंत्र जाप का भगवान से कोई लेना देना नहीं है पर किसी की मदद करने वाला हमें से ही कोई इंसान हो सकता है जो भगवान की दिखाई रहा पर चलता है और सच्चा प्यार भगवान ही है भगवान की रहा पर चल बच्चा भगवान को देखा भी है हर छोटा बच्चा भगवान ही होता है इसलिए छोटे बच्चों के लिए क्रिश्चन नंट्रस्ट की तरफ से हम एक हस्पताल बनाने जा रहे हैं कई मासूम बच्चे अपनी जान खो देते हैं कई बिमारीयों की वज़ज़ से कि आज के बाद किसी मासूम की जान नहीं जाएगी कोई भी बच्चा बीमारी की वज़ज़ से आज के बाद नहीं मरेगा क्योंकि हर बच्चे में भगवान होता है आज किसी ने स्वामी कृष्णनन को गोली मार दी भगतों के दिये हुए 2,000 करोड से स्वामी जे चिल्डरन हॉस्पिटल बनाने के प्लान का एनाउंस्मेंट करने वाले थे और उसे दौरान उन पे आटैक हो गया नमस्ते नमस्ते कैसे हो तुम जी मैं ठीक हो तुम्हें इसने शूट किया था मैंने ही शूट करवाया करवाना पड़ा शैतन्य ने एक वादा किया था कि तुम वो पैसे जनता को दे दोगे तुम्हें भगवान से इंसान बना देगा इस माबले में मैंने उससे वादा किया था कि मैं उसकी हर तरह से मदद जरूर करूंगा और मैंने मदद की उसकी तुम्हें डरने की जरूरत नहीं तुम्हें जो करना था तुम्हें किया अब वो ट्रस्ट पैसे सब जनता के हैं स्वामी से अब तुम इंसान बन चुके हो चाहूं अब तुम अपनी जिन्दगी और अपने प्यार का अनंद उठाओं अल्ट बेस्ट डॉक्टर जी सर आब एक काम कीजिए को कि को कि हो जाएगा तुम्हें कि हो जाएगा तुम्हें कि पर वो कुछ नहीं कर पाए स्वामी जी अब हमारे बीच नहीं रहे जाते से ही ध्रोवम मृत्य हो ध्रोवम यह भगवान श्री कृष्ण ने कहा है जनमते ही मृत्यू निश्चित हो जाती है बाबा का शिरुवाद हम पर हमेशा बना रहेगा मनुष्य का यह करतव्य है कि वो दूसरे मनुष्य की हमेशाहाचाता करें यह सिखाकर चले गए बाबा उनके संदेश को उनके आशय को हम जनता तक पो जाएंगे यह ट्रस्ट जनता के लिए उनके उथान के के लिए हम इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे कि उन पैसों का हमेशा सद्यूप्योग होता रहे हैं सर्वे जना सुखीनों को वह क्यों मैं यह कर दूँगा तो आपने कहा था कि आप मेरे सारे के इस खत्म करवा देंगे गुड मॉनिंग सर गुड मॉनिंग प्रेस क्लब का सी सी टीवी कैमरा फूटेज चेक किया तो पता चला कि उनके पर गोली इन होने चलाई थी ऐसे में आपका जमीर क्या कहते हैं आप कहें तो मैंनको अरेश करूं सभूत मिलने के बाद सी अमी नहीं पीम बोले तो भी बद इसे ले जाओ ओके सर धरम संस्था बनाए करना पड़ा एक अच्छा काम करने के लिए बुरे का इस्तमाल करना पड़ा अब जाओ सर चलो सर सर लेकिन कुकुमबर के से अमस्थ में जास, कंगी तो मेरे साथ का अपक बोलते हैं अब लड़के उसकरे तो मेरे य।कूंबर कितना बड़ा अनाडी है तू इसलिया इंगले चीख ले समझा ओअ ast टीते60 legit अब जाए लाया हूँ यह लो सब बिल्बाल के खाना अधाम से एक खाना बना की नहीं हितनी देर से बना रहे हो बच्चों किसा लगा हूँ वह यह मैं सबर नहीं है क्या ठीक है चैतन्या का किया वादा कि अर्जुन भगवान से नॉर्मल इंसान बन गया खुश्बू शाद बिल्डर शक्ती बाबू उसी आश्रब में रहकर जिसको जो चाहिए दे रहे हैं अर्जुन को सी एम ने वादा किया था वो ट्रस्टी हॉस्पिटल गव्मेंट देख रही है अब बचे है कहानी के सुत्रधार गुरुजी गुरुजी भाँ नमस्ते बोलो बेटा मैं तीन साल से शिल्पा से प्यार करता हूं शिल्पा को क्या हुआ शिल्पा को कुछ नहीं हुआ राहुल ने सुसाइड एटेम्ट किया है इसी हॉस्पिटल मैडमीड है राहुल कौन है बेटा शिल्पा से वो प्यार करता है तुम मुहारा मन जो कहता है वही फालो करो मैं भी आज तक वही करता आया हूं जो मेरा मन कहता है कभी फेल नहीं हुआ मैं बुद्ध्यू हो क्या मुझे अकेले छोड़के आ गई यहां मैंने राहल से कह दिया आगे से मुझे आई लो भी न कहे फिल्म देखने चलते हैं फिश्वा कीजिए काम हो जाएगा सबका शुब हो